नमस्कार दोस्तों, Exam Maths के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से मैं आप सभी का welcome करता हूं। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, आपके सीजीएल का जो एग्जाम है वो 9 सितंबर से होना है, ठीक है। तो लगभग 7-8 दिन के लिए तो मैं आउट ऑफ स्टेशन था, बट मैं चाहता तो आपको ये बाकी के मॉक टेस्ट है वो कंप्लीट करा देता, बट मैंने सोचा कि यार ये रिवीजन का टाइम है तो बच्चों को रिवीजन का टाइम दे दिया जाए, ठीक है। क्योंकि भाई 40 में से मैं आपको ऑलरेडी 32 मॉक टेस्ट कंप्लीट करा चुका हूं, तो मोर देन सफिशिएंट है। आपने भी खुद से प्रैक्टिस की होगी बहुत सारे मॉक्स की, आपको केवल एनालिसिस के तौर पर ये वीडियो चाहिए थे, ठीक है। बट बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही है कि सर जो बचे हुए मॉक टेस्ट है उनको भी आप जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कर दीजिए उनका सॉल्यूशन, ठीक है। तो उसी को देखते हुए मैंने आपको ये जो सीरीज ये बचे हुए थे जो आपके मॉक टेस्ट, इनको हम कंप्लीट करेंगे और आज के इस लेक्चर में हम मॉक टेस्ट नंबर 33 का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों मैं चाहूं तो आपको एक दिन में दो मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड कर सकता हूं, बट कंडीशन एक है कि यार उस हिसाब से रेस्पॉन्स भी मिलना चाहिए। देखिए एक वीडियो अगर मैं आपको मॉर्निंग में देता हूं, एक इवनिंग में दूंगा, ठीक है। मॉर्निंग में जो वीडियो आएगी उसका लगभग दोपहर तक आपको 100 से 200 तक व्यूज आने चाहिए दोस्तों, ठीक है। तभी मुझे लगेगा कि हाँ कुछ लोगों को वेट था और उनको बेनिफिट मिल रहा है, उनका रेस्पॉन्स आ रहा है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं इस, इस वीडियो के माध्यम से कैसा रेस्पॉन्स रहता है, बाकी की चीजें आगे डिसाइड करेंगे। और हाँ एक चीज और मैं बता दूं आपको आगे बढ़ने से पहले कि जो CHSL 2024 का जो एग्जाम हुआ अभी रिसेंटली, ठीक है, उसकी आंसर की तो आ चुकी है। तो भाई जो ज्योमेट्री के क्वेश्चंस है ना, वो मैंने देखे बहुत अच्छे लेवल के पूछे गए हैं, नए कॉन्सेप्ट के ऊपर भी आधारित पूछे गए हैं। अगर आप चाहते हो कि ये सारे ज्योमेट्री के क्वेश्चंस करा दो इस प्री से पहले पहले, तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। लगभग 150 क्वेश्चंस के आसपास आपके ये क्वेश्चंस बैठ रहे हैं, ठीक है। तो एक बार में 150 क्वेश्चन करेंगे तो बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा। तो मैं इसी मॉक फॉर्म में आपको 25-25 क्वेश्चंस के माध्यम से ये सारे 6 दिन में हो जाएंगे, 6 लेक्चर्स में हो जाएंगे, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप इसके बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं। कह रहा है देखिए गीत, इन गीताज ओपिनियन, गीता का ओपिनियन क्या कहता है कि उसका वेट है, यानी कि गीता की बात करें, her weight is greater than 55 KG but less than 62 KG। भाई गीता का जो वेट है उसके हिसाब से 55 केजी से तो बड़ा है और इससे 62 से छोटा है, ठीक है जी, यानी कि 55 और 62 के बीच में है। कह रहा है Geeta's mother does not agree with Geeta, वो जो गीता के व्यू से एग्री नहीं करती और वो क्या कहती है, she thinks that Geeta's weight is greater than 50 KG but less than 60 KG। भाई 60 से तो नीचे है बट 50 से ज्यादा है, यानी 50 से बड़ा है और 60 से छोटा है, ठीक है जी। कह रहा उसका जो भाई का व्यू है वो क्या कहता है, उसका जो वेट है कांट बी ग्रेटर देन, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, can't can't be greater than 58 KG, यानी अट्ठावन से ज्यादा नहीं हो सकता, अट्ठावन से कम तो हो सकता है। तो यानी कि उसका जो ब्रदर, ब्रदर का व्यू है वो कहता है जो गीता का वेट है वो अट्ठावन केजी से कम है। अब आप देखिए क्या कह रहा है, आपसे पूछ क्या रहे हैं, all of them are correct, भाई सबके अपने अपने हिसाब से ओपिनियन सही है। तो क्या कह रहा है, what is the average of different probable weights of Geeta. तो देखिए भाई इसके हिसाब से देखेंगे तो 55 से बड़ा 62 से छोटा, इसके हिसाब से देखेंगे तो आप क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ 62 है यहाँ 60 है, तो मैं इसको करेक्ट मानूंगा कि भाई 60 से छोटा है, ठीक है। अब यहाँ देखिए यहाँ 55 से बड़ा है यहाँ 50 से बड़ा है, तो मैं इसको सही मानूंगा, ठीक है। तो 55 से बड़ा है तो 55 से बड़ा और, और यहां देखेंगे तो यहाँ अट्ठावन से छोटा है और जिसमें यहाँ लेस देन इक्वल टू है, ठीक है, क्योंकि भाई अट्ठावन से बड़ा नहीं हो सकता, अट्ठावन के बराबर भी हो सकता है। तो तीनों के व्यूज के हिसाब से 55 से बड़ा एक नंबर 56 हो गया, ठीक है, और एक नंबर सत्तावन हो गया, और 60 से छोटा यानी अट्ठावन से छोटा रखना है हमें, अट्ठावन तक भी हम रख सकते हैं, एक ये हो गया अट्ठावन, ठीक है। तो आप देखेंगे तीनों के हिसाब से ये निकल के आया हमारा आउटकम। अगर मैं इनकी एवरेज निकालूं तो ये लगातार संख्याएं हैं तो इनमें बीच वाला नंबर एवरेज हो जाएगा 57, यही पूछा है आपसे, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ये तीन की पावर दो की पावर रूट एक्स बराबर इकतालीस की पावर रूट एक्स माइनस चालीस की पावर रूट एक्स, तो कह रहा है एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होनी चाहिए। पहली चीज अगर आपसे एक्स स्क्वायर पूछा है तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू भाई स्क्वायर है, एक परफेक्ट स्क्वायर मैं चूज करना चाहूंगा। हालांकि एक्स की वैल्यू अगर रूट में होगी तो रूट से स्क्वायर कट जाएगा तो वैल्यू आ सकती है, बट मैं यहां सबसे पहले चेक करना चाहूंगा सोलह से। सोलह में क्यों ले रहा हूं, क्योंकि दोस्तों यहां अगर भाई एक्स स्क्वायर की वैल्यू अगर 16 है तो वहां से x की वैल्यू क्या आएगी, अगर एक्स स्क्वायर की वैल्यू मैंने 16 मान ली तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी 4। अगर 4 भी एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है और मैं जब यहाँ 4 रखूंगा तो इसका अंडर रूट से बाहर आ जाएगा, तो इसलिए मुझे ये आसान लग रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ चेक करूंगा 9 की पावर भाई एक्स की वैल्यू 4 है तो 4 का अंडर रूट निकल के क्या आ जाएगा 2 बराबर, यहाँ देखिए 41 की पावर 2 माइनस में 40 की पावर 2। अब तो आपको कंफर्म हो गया होगा कि यही मेरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। क्यों? क्योंकि भाई ये आ गया आपका इक्यासी, ये क्या ए की दो माइनस बी की दो, तो एक बार तो सम करेंगे इकतालीस और चालीस इक्यासी हो जाएगा, एक बार इनका डिफरेंस लेंगे तो वन आ जाएगा, तो इक्यासी इक्यासी बिल्कुल ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो मेरा आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है सोलह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, Arun made an error of seven percent in excess, excess का मतलब ज्यादा।
देखिए दोस्तों अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, Arun made an error of seven percent in excess and five percent in deficit, यानी पांच सात परसेंट तो ज्यादा और पांच परसेंट कम, while measuring the length and breadth of respectively of a rectangle. कह रहा what is the percentage error in the area. देखिए अगर मैं लेंथ की बात करता हूं तो पहले अगर सौ थी उसकी लेंथ तो बाद में उसने एक्सेस में सात कर दी, सात परसेंट यानी कि एक सौ सात हो गई। अगर मैं ब्रेड्थ की बात करता हूं तो पहले देखिए यहाँ पांच परसेंट है, पांच परसेंट का मतलब होता है आपका फ्रैक्शन में एक बटे बीस, यानी बीस से एक की डेफिसिट कर दिया तो यानी बीस से उन्नीस रह गई उसकी ब्रेड्थ, ठीक है। अब देखिए एरिया में परसेंटेज चेंज पूछा है तो एरिया क्या होता है आपका, लेंथ इंटू में ब्रेड्थ, ठीक है। तो एरिया होगा लेंथ इंटू में ब्रेड्थ, तो मैं लेंथ की मल्टीप्लाई कर देता हूं तो कितना आ जाएगा दो हज़ार, और ब्रेड्थ कितनी आएगी भाई उन्नीस सत्ते कितना होता है आपका एक सौ तैंतीस, और उन्नीस एकम उन्नीस और एक बीस। तो आप देखिए भाई यहाँ कितने का इंक्रीमेंट हुआ है, आप कहेंगे सर तैंतीस का, भाई यहाँ तैंतीस का इंक्रीमेंट हुआ है ना, कितने पर, ऑब्वियसली बेस क्या है भाई यहाँ ये दो हज़ार पर, ठीक है। तो परसेंटेज के लिए सौ पर कितना, तो सौ से दो जीरो कट जाएंगे, वो मैं लिख नहीं रहा। तो बीस एकम बीस, बीस एकम बीस बचे कितने आपके तेरह, पॉइंट लगा के बढ़ा ली जीरो, बीस छिक्के एक सौ बीस, वन पॉइंट सिक्स समथिंग आएगा, तो यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, कह रहा the solution of the equation is also the solution of the equation. भाई कुछ नहीं, इसको सॉल्व कर लीजिए। यहाँ फोर एक्स अपॉन में थ्री है तो तीन से मल्टीप्लाई करिए, तीन दूनी छह एक्स प्लस में तीन पंजे पंद्रह माइनस में चार एक्स बराबर तीन से इधर कर दीजिए राइट साइड में, पंद्रह थी पैंतालीस माइनस तीन दूनी छह एक्स, ठीक है जी। अब आप करेंगे क्या, छह एक्स को इधर ले आइए, छह में से चार जाएगा तो प्लस का, देखिए छह एक्स को इधर लाएंगे तो छह और छह बारह, बारह में से चार जाएगा तो आठ एक्स बराबर। अब इस पंद्रह को इधर ले जाएंगे तो पंद्रह में से पैंतालीस में से पंद्रह जाएगा तो तीस बचेगा आपका, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, दो से काटेंगे तो पंद्रह बटे में चार, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो कि फोर एक्स बराबर पंद्रह, ठीक है। अब ऑप्शंस देखिए, अगर आप ऑप्शंस ध्यान से देखोगे तो पांच एक्स माइनस चार, यहाँ तो ये चार एक्स है, यहाँ देखिए चार एक्स माइनस उनतीस, अगर आप उनतीस को इधर ले जाएंगे तो आपका प्लस का पंद्रह ही बचेगा, तो मेरा ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, कह रहा what is the is equal to, ये किसके बराबर है, देखिए sine A cos B minus plus में कॉस ए साइन बी, ये क्या होता है आपका साइन ए प्लस में बी, तो मैं इसको लिख सकता हूं कि साइन साइन एक्स प्लस में sine sine A cos B plus में कॉस ए साइन बी, तो ये बनेगा आपका साइन ए प्लस में बी यानी कि साइन एक्स प्लस में वाई, ठीक है, इनटू में है यहाँ।
Sine A cos B minus cos A sine B, ये होता है आपका साइन ए माइनस में बी, तो साइन एक्स माइनस में वाई। अब आप यहां ध्यान से देखोगे तो ये क्या है भाई, ये आपका ए प्लस साइन तो दोनों के साथ में ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी, क्या होता है आपका ए की दो माइनस बी की दो, तो मैं लिखूंगा साइन स्क्वायर एक्स माइनस में साइन स्क्वायर वाई, यानी कि ए की दो माइनस बी की दो। कौन से ऑप्शन में दिख रहा है आपका sine square x minus sine square, option D. ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है एक निर्माण स्थल पर 200 श्रमिक एक इमारत पर काम कर रहे थे जो 250 दिनों के भीतर समाप्त होना था। तो यानी कि मैं कहूंगा टोटल वर्क भाई 200 आदमी 250 दिनों में करते हैं किसी काम को, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा आपका 200 इंटू में 250, कितना आ गया 5000। ठीक है जी, आगे क्या कह रहा है देखते हैं। कह रहा है 30 दिनों के बाद 20 कर्मचारी काम छोड़ देते हैं। भाई मैं कहूंगा 30 दिनों तक तो भाई इन 200 आदमी ने काम किया है, तो इन्होंने कितना काम कर दिया, दो तिया छह हजार, ठीक है, तो काम बचा कितना 4400। ठीक है, ये काम करना है अब बचा हुआ है। अब टोटल जो आदमी थे भाई 30 दिनों के बाद, 30 दिनों के बाद 30 दिन तक तो इन्होंने साथ में काम किया, इन 200 लोगों ने 30 दिन तक तो काम किया ही होगा, तो यानी कि 600 का 6000 इन्होंने कर दिया, बचा काम कितना 4400। अब 200 में से इस 20 का 20 आदमी ने काम छोड़ दिया, बचा हुआ बचे लोग कितने हैं 180, तो इस 4400 काम को कितने लोग करेंगे बचे हुए 180। तो कह रहा है how many more days will it take to complete the work. तो देख लेते हैं भाई कितना समय लग जाएगा। एक जीरो से एक जीरो, ये आ जाएगा आपका 220 अपॉन में 9। ठीक है, तो भाई नौ दूनी अठारह, ऑप्शन देखोगे तो दो से एक से ऊपर दो एक ही ऑप्शन में ये आपका करेक्ट आंसर है। देखिए नौ दूनी अठारह बचे चार, नौ चौक छत्तीस बचे चार, नौ पंजे पैंतालीस, अप्रोक्स में दो सौ पैंतालीस आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, the ratio of the number of diagonals of a pentagon to the number of edges of a cube. तो रेशियो बताना है आपको। देखिए आपको क्यूब के जो एजेस होते हैं वो कितने होते हैं, बारह है, ये चीज तो आपको पता ही होनी चाहिए। तो एक ही ऑप्शन में बारह दिख रहा है मेरे को, इसको वेरीफाई करने के लिए मैं देख लेता हूं, कभी कट के कुछ और आ रहा हो। ठीक है, तो भाई आपको पता होना चाहिए जो नंबर ऑफ डायगोनल्स होते हैं किसी भी पॉलीगन के वो होते हैं एन इंटू में n minus three by two. ठीक है, ये डायगोनल्स निकालने का फॉर्मूला है, आप इसको नोट कर सकते हो। ठीक है, अब आप देखिए भाई पेंटागन है, यानी कि नंबर ऑफ साइड्स कितनी है पांच, तो हमें यहां नंबर ऑफ साइड्स कितनी लेनी है पेंटागन के लिए पांच। तो पांच, पांच में से तीन गए तो दो अपॉन में दो, और एजेस तो आपको पता है मैं बता चुका हूं बारह होते हैं, तो दो से दो कट जाएगा।
तो आपका आंसर होगा फाइव रेशियो ट्वेल्व, ठीक है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है if we join every possible pair of the mid points of the sides of a square then the number of the regions into which the square is divided. ऐसे कितने रीजन बनेंगे जिसमें स्क्वायर डिवाइड हो जाएगा? तो भाई ये स्क्वायर है, ठीक है, इसका कह रहा है एवरी पॉसिबल मिड पॉइंट हमें आपका ज्वाइन करना है। तो भाई मान लेता हूं भाई इसका ये मिड पॉइंट एक यहाँ हो गया, इसका मिड पॉइंट यहाँ हो गया, मान लेते हैं इसका मिड पॉइंट यहाँ हो गया और इसका मिड पॉइंट यहाँ हो गया। अगर मैं इनको ज्वाइन कर देता हूँ तो देखिए भाई प्रत्येक जो मिड पॉइंट है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। अब देखिए अभी तो मैंने केवल यही चारों कनेक्ट किए हैं, अभी आप देखोगे तो भाई ये भी तो आपस में कनेक्ट हो सकते हैं, ये भी तो मिड पॉइंट है, ठीक है। तो कह रहा है कितने रीजन बन गए। अब आप ध्यान से देखिए भाई, यहां आप देखोगे तो मैं आपको इस इसके माध्यम से समझा देता हूं। देखिए पहला रीजन, ठीक है, अब आप देखिए दूसरा रीजन, ठीक है, तो एक में दो है तो चार में कितने हो जाएंगे, आठ, ठीक है। एक ये मान लीजिए तीसरा रीजन, अलग अलग कलर से दिखा रहा हूं इसलिए एक ये हो गया, ठीक है। और आप देखेंगे एक आपका ये हो गया, ठीक है, और आप देखिए एक आपका ये हो गया, ठीक है, और आप देखिए एक ये हो गया, और आप देखेंगे तो आपका एक ये हो गया। कितने रीजन हो गए भाई? देखिए आपका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है। मैं आपको काउंट करवाने के लिए इतना टाइम दिया, नहीं तो ये आप इतना टाइम देने लायक क्वेश्चन था नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कह रहा है an article is sold at a loss of साढ़े सैंतीस percent, the selling price of the article is hundred. देखिए साढ़े सैंतीस परसेंट का मतलब क्या होता है फ्रैक्शन में, तीन बटे आठ। अगर उसकी कीमत, अगर भाई जो सीपी थी वो साढ़े सीपी अगर आठ थी तो कह रहा है उसको तीन के लॉस पर बेचा है, तीन के लॉस पर बेचा है तो बेचा कितने में है भाई, आठ में से तीन गए तो यानी कि पांच के लॉस में बेचा है। तो ये सीपी और एसपी का रेशियो आ गया। सवाल में क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए the selling price of the article is hundred, तो हमारे हिसाब से सेलिंग प्राइस कितना है, पांच, तो पांच की वैल्यू हंड्रेड गिवन है, कितनी गुना है, बीस गुना। आपसे क्या पूछा है, what will be the cost price, तो कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा भाई, बीस गुना, आठ दूनी सोलह यानी कि एक सौ साठ आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कह रहा दी फॉलोइंग ग्राफ ये आपको दिखाया गया है, पूछा क्या है वो देखते हैं। कह रहा the income of the two companies were equal in 2019। देखिए आपका 2019 देखोगे तो ये रहा।
ठीक है। और इनकम भाई 2019 में बराबर बता रहा है ये, ये कंपनी ए है ब्लू वाली और ये कंपनी बी है रेड वाली, ठीक है। कह रहा है then what was the ratio of the expenditure of company A to that of the company B in 2019। अब देखिए ये जो आपको दिखाया गया है ये क्या है, परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट, ठीक है जी। अब मैं अगर देखिए एक्सपेंडिचर, अगर मैं ए का, ए कंपनी का एक्सपेंडिचर हंड्रेड एक्स मान लेता हूं तो भाई इनकम कितनी आ जाएगी, इनकम तो यहां देखिए भाई ए क्या है आपकी ब्लू वाली और इसमें प्रॉफिट कितना है तीस परसेंट, तो आपका कितना आ जाएगा एक सौ तीस परसेंट हो जाएगा भाई इनकम, ठीक है जी। और अगर मैं ये क्या है मैंने ए के लिए माना है, अगर मैं बी की बात करूं तो बी की अगर मैं एक्सपेंडिचर हंड्रेड वाई मान लेता हूं, ठीक है, तो मेरा जो इनकम निकल के आएगी वो कितनी आएगी भाई एक सौ, यहां प्रॉफिट कितना है चालीस परसेंट का, तो कितना आएगा एक सौ चालीस वाई, ठीक है। अब देखिए क्योंकि 2019 का मैंने ये डाटा लिया है भाई देख लीजिए, और 2019 में बोल रहे हैं इनकम बराबर है, तो मैं इनकम बराबर है तो यानी कि हंड्रेड एक्स बराबर, सॉरी ये एक सौ तीस एक्स बराबर एक सौ चालीस वाई बन जाएगा, ठीक है। तो ये आप देखिए भाई आपका जीरो से जीरो कट जाएगी, तो यहां से एक्स रेशियो वाई कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका चौदह रेशियो तेरह। आपसे यही पूछा है उनके एक्सपेंडिचर का रेशियो, आप इनमें हंड्रेड हंड्रेड से भी मल्टीप्लाई करोगे तो भी भाई आपका रेशियो है भाई हंड्रेड से हंड्रेड कट ही जाएगा, हंड्रेड एक्स रेशियो हंड्रेड वाई निकालोगे तो चौदह रेशियो तेरह ही रहेगा रेशियो तो, ठीक है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है a person initially had X with him and a part of he of it he invested in a scheme A at पंद्रह परसेंट पर एनम, यानी कि उसके पास एक्स रुपए थे शुरुआत में, उसने कुछ पैसे उस, इसका कुछ पार्ट लगाया स्कीम ए में, ठीक है, पंद्रह परसेंट पर एनम के हिसाब से, ठीक है जी, सिंपल इंटरेस्ट के हिसाब से, and the remaining remaining he invested in scheme B at twenty percent per annum rate of compound interest, और यहाँ जो दूसरा जो बाकी का पैसा है वो लगाया उसने स्कीम बी में, ठीक है, और यहाँ ट्वेंटी परसेंट पर एनम ये क्या है एसआई के हिसाब से लगाया है और ये सीआई के हिसाब से लगाया है, ठीक है जी। The interest received from scheme A and B at the end of 2.5 years is रुपये पैंतालीस सौ एंड चौसठ सौ चौबीस रेस्पेक्टिवली। देखिए ए से तो कितने मिले हैं, ए से मिले हैं पैंतालीस सौ और बी से मिले हैं कितने, चौंसठ सौ चौबीस, ठीक है जी। कह रहा है then what is the value of X. अब आप ध्यान से समझेंगे भाई, आप मुझे एक चीज बताइए, पंद्रह परसेंट से ढाई साल के लिए यहाँ जो आपका सीआई का रेट, एसआई का रेट कितना होगा, यहाँ एसआई है ना, तो आपका पंद्रह दूनी तीस और आधा कितना हो जाएगा, पंद्रह का आधा साढ़े सात, तो यहाँ तो हो गया आपका साढ़े सैंतीस परसेंट, ठीक है। और यहां देखेंगे तो आपका बीस, बीस और दस, तो बीस और बीस का सक्सेसिव कितना आ जाएगा आपका चवालीस आ जाएगा, चवालीस तक तो कोई दिक्कत नहीं है, और दस, तो चवालीस परसेंट और दस परसेंट का आप सक्सेसिव निकालेंगे तो चौवन और दस कितना हो जाएगा आप, चवालीस और दस कितना हो जाएगा आपका चौवन, ठीक है, प्लस में चवालीस इंटू में दस अपॉन में हंड्रेड तो फोर पॉइंट फोर और हो जाएगा, प्लस में फोर पॉइंट फोर, ठीक है, तो आपका कितना बनेगा अट्ठावन पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है जी, ठीक है। तो मैं ये कह सकता हूं भाई मेरे को जो डाटा गिवन है भाई, ये जो पैंतालीस सौ है ये साढ़े सैंतीस परसेंट की वैल्यू है, ठीक है, तो भाई साढ़े सैंतीस परसेंट की वैल्यू है भाई, इसका इतना प्रॉफिट, भाई ये क्या है इंटरेस्ट है, और ये भी क्या है हमारा इंटरेस्ट है, तो ये इंटरेस्ट की वैल्यू इतनी है, तो यहाँ ए में जो इन्वेस्ट किया वो पैसा कितना था हंड्रेड परसेंट, तो मैं कह सकता हूं कि भाई पैंतालीस सौ जो वैल्यू है ये साढ़े सैंतीस परसेंट की है। साढ़े सैंतीस को आप क्या लिख सकते हो, पिछहत्तर बटे दो, पिछहत्तर बटे दो परसेंट की वैल्यू, और हमें निकालनी है हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो इंटू में हंड्रेड, ठीक। इसे हम सॉल्व कर लेते हैं तो आपका कितना बन जाएगा भाई, आपका पच्चीस तीन पचहत्तर और पच्चीस चौका सौ, और तीन से काटेंगे इसको पंद्रह सौ बार, तो आपका चार दूनी आठ, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, ठीक है, और दो जीरो, तो बारह हजार तो यहाँ से आ गया प्लस में। यहाँ देखिए इस वाले डाटा को हम देखते हैं तो ये क्या है, जो चौंसठ सौ चौबीस है ये अट्ठावन पॉइंट चार की वैल्यू है, चौंसठ सौ चौबीस है ये अट्ठावन पॉइंट चार की वैल्यू है, पॉइंट हटा के मैं जीरो लिख लेता हूँ तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक। तो आपका देखिए यहाँ देखिए आप पाँच एकम पाँच, तो आपका बारह में से चार गए तो आठ, और आपका तिरसठ में से बचेगा आपका पाँच, और उतारोगे आप चार को तो एक बार और जाएगा और जीरो, तो ये आ जाएगा आपका ग्यारह हजार, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया भाई, बारह और ग्यारह तेईस हजार। तो यही आपसे पूछा है कि टोटल कितना था, तेईस हजार था, यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों, ठीक है भाई। इसने जो टोटल एक्स था इसकी वैल्यू निकाली आपने तेईस हजार, ठीक है। अब आपसे ये पूछा, ये ये गिवन था आपको कि इसने अलग अलग भाई ए में लगाया था इतना पैसा, और बी में लगाया था इतना पैसा, तो टोटल कितना था ये हमने निकाला है, ठीक है, आपको इस फॉर्म में गिवन था, ये हमने निकाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपसे पूछी है ये ए है ये बी है टोटल, ठीक है, तो ए की दो प्लस बी की दो प्लस में टू ए बी, तो पांच सत्ते पैंतीस दूनी सत्तर, तो यहाँ देखिए प्लस का सत्तर केवल एक ही ऑप्शन में ये रहा, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा for what relation between A and B is the sine theta बराबर पॉसिबल। देखिए आपको पता है जो साइन थीटा की वैल्यू होती है वो लेस देन इक्वल टू वन और लेस देन इक्वल टू जीरो होती है। अगर वन भी हुई तो भी चलेगा। अगर मैं यहां देखता हूं पहला ऑप्शन, ये पहला ऑप्शन ए बराबर बी को अगर मैं चेक करता हूं, मैं ऑप्शंस पर जा रहा हूं, तो यहाँ ए और एक बन जाएगा आपका दो, और यहाँ देखिए आपका ए और ए रखेंगे तो आपका भाई आप यहाँ से ए बराबर बी रख लीजिए, तो यानी कि मैंने दोनों को ए ले लिया तो टू ए, और ये बनेगा आपका टू इंटू में ए स्क्वायर, तो यानी से आ जाएगा ए, टू ए से टू ए कट जाएगा, ये आ गया वन, तो यानी कि मेरे इसी वैल्यू के लिए पॉसिबल है, ऑप्शन ए मेरा करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा दी कॉस्ट ऑफ 105 एनवेलप is पैंतीस रुपए। भाई पैंतीस रुपए आप ऐसे समझिए भाई 105 जो एनवेलप है वो पैंतीस रुपए में आते हैं, 105 एनवेलप पैंतीस रुपए में आते हैं, तो यानी कि ये कितने गुना है, तीन गुना, ठीक है। तो दस रुपए में कितने आएंगे भाई, पैंतीस रुपए में 105 आते हैं, तीन गुना, तो दस रुपए में कितने आएंगे, तीन गुना, यानी कि थर्टी। आंसर होगा आपका तीस, यानी कि ऑप्शन ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है in a division sum the divisor is eleven times the quotient. भाई आप इस तरीके से बना लीजिए, पेपर में भी आपको ऐसे ही बनाना है, ठीक है। Divisor is eleven times the quotient, इसका ये इलेवन टाइम्स है, इसका क्या है eleven times, and five times the remainder, और यहां जो भी रिमाइंडर आएगा उसका फाइव टाइम्स है, ठीक है। अब आप देखिए आपको कुछ ना कुछ डाटा जरूर गिवन होगा, आपसे बोला है रिमाइंडर चवालीस है, अगर रिमाइंडर चवालीस है तो इसका पांच गुना कितना हो जाएगा, पांच चौक बीस, पांच चौक बीस और दो बाईस, दो सौ बीस। अब ये इसका ग्यारह गुना है इस क्वोशेंट का, तो भाई ग्यारह दूनी तो क्वोशेंट कितना हुआ आपका बीस, भाई आप देखिए ग्यारह दूनी बाईस तभी तो दो सौ बीस आएगा। तो आपसे पूछा है डिविडेंड, यानी कि ये वैल्यू आपसे पूछी है, तो ये क्या होता है, भाजक गुना भागफल जमा शेषफल, तो यानी कि 220 इंटू में 20 प्लस में 44, तो लास्ट में 44 आएगा, वो दो ऑप्शंस में है। और आप देखोगे बाईस दूनी चवालीस, तो ये चौरासी तक तो नहीं जा रहा बिल्कुल भी, ये ऑप्शन मेरा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप एग्जाम में करेंगे, मैं आपको करके बता देता हूं। वैसे भाई बाईस दूनी चवालीस सौ और प्लस में चवालीस, तो कितना आ जाएगा आपका चवालीस सौ चवालीस, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है सुरेश बोरोज रुपए आठ हजार एट चौबीस percent per annum simple interest and Ramesh borrowed रुपए इक्यानवे हजार एट बीस percent per annum simple interest. कह रहा है in how many years will their amounts will be equal, कितने साल में उनके जो अमाउंट है वो इक्वल होंगे। ठीक है, तो देखिए भाई अस्सी हजार का, अस्सी हजार का अगर मैं चौबीस परसेंट निकालता हूं, ठीक है, तो आपका परसेंटेज से दो जीरो कट जाएंगी, तो आपका 800 इंटू में 24 इंटू में टी, ठीक है, ये क्या आ गया आपका एसआई। अगर मैं इसमें प्रिंसिपल जोड़ देता हूं तो अमाउंट बन जाएगा, तो मैं इसमें अस्सी हजार जोड़ देता हूं, ठीक है जी, बराबर अमाउंट बराबर बोला है ना। तो दूसरा देखिए इक्यानवे हजार है, तो आपका कितना बन जाएगा 910 लीजिए केवल 910, भैया परसेंटेज से ये दो जीरो कट जाएंगे, इंटू में आपका 20 इंटू में टी, और इसमें अगर मैं ये प्रिंसिपल जोड़ देता हूं इक्यानवे हजार, तो आपका अमाउंट बन जाएगी, और ये दोनों अमाउंट बराबर, ठीक है, बराबर के बने। तो यहां देखिए भाई इक्यानवे हजार में से ये अस्सी हजार जाएगा, इक्यानवे हजार में से अस्सी हजार जाएगा तो आपका कितना बन जाएगा, इक्यानवे हजार में से अस्सी हजार जाएगा तो ग्यारह हजार, ठीक है। और यहां देखिए आपका भाई 910 में से यहां आप देखेंगे तो एक काम कर सकते हो, देखिए एक काम करिए पहले और इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लीजिए। वो कैसे, देखिए भाई आपको यहाँ इस यहाँ तक के मल्टीप्लीकेशन में दो जीरो दिख रही हैं, तो दो जीरो यहाँ से दो जीरो यहाँ से कॉमन लिया मैंने, और यहाँ देखिए दो जीरो मुझे इस मल्टीप्लीकेशन में दिख रही हैं, ये काट दी और दो जीरो ये काट दी। अब मेरे लिए काम आसान हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आप देखिए इक्यानवे दूनी कितना हो जाएगा, इक्यानवे दूनी दो एकम दो और दो नाम दो एकम दो, दो नाम अठारह, एक सौ बयासी टी, और यहाँ चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे टी, ठीक है, प्लस में नौ सौ दस लिख लेता हूँ बराबर, यहाँ चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे टी और प्लस में ये कितना है मेरा आठ सौ। अब देखिए एक सौ बानवे में से एक सौ बयासी जाएगा तो दस टी बराबर आठ सौ में नौ सौ दस में से आठ सौ जाएगा तो एक सौ दस, तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, टी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी ग्यारह, ठीक है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है a watch dealer sells watches at रुपए सत्रह साठ चौसठ per watch, however he is forced to give two successive discounts of बीस percent and thirty percent respectively, what is the market price. देखिए भाई बीस परसेंट अगर मैं देखिए मैं मान लेता हूं उसका जो मार्केट प्राइस था वो हंड्रेड था, ठीक है, उसने दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए तो तीस बीस पचास, पचास में से छह गए तो चवालीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया उसने, ठीक है, चवालीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया तो बेचा कितने में, छप्पन परसेंट में। सवाल क्या कह रहा है कि भाई इतने में बेचा है, तो मैं कहूँगा सत्रह साठ और चौंसठ ये वैल्यू है आपकी कितने की, छप्पन परसेंट की। आपको निकालनी है मार्केट प्राइस यानी कि हंड्रेड की वैल्यू। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, कितना आ जाएगा देखिए, आप चौदह से काटिए पहले, चौदह चौका छप्पन, भाई कंप्लीटली कटेगा ये तो दिख रहा है आपको, चौदह चौका छप्पन, चौदह एकम चौदह बचे तीन, चौदह दूनी अट्ठाईस बचे आठ, भाई अट्ठाईस और आठ छत्तीस होता है ना, बचे आठ, चौदह पंजे सत्तर बचे दस, एक सौ छः हो गया, चौदह सत्ते अट्ठानवे, चौदह छींग चौरासी, और चार से काट लीजिए इसको, चार से काटेंगे तो कितनी बार कट जाएगा देखिए भाई, चार तिया बारह, चार एकम चार, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, तो आपका इकतीस चवालीस डबल जीरो ये आंसर होगा, इकतीस चवालीस डबल जीरो यानी कि ऑप्शन सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है Medha covers इक्यासी kilometre at the speed of सत्ताईस किलोमीटर पर आवर, बारह किलोमीटर छह की स्पीड से और अनदर दो सौ सत्तर किलोमीटर पैंतालीस की स्पीड से। आपको बतानी है एवरेज स्पीड। देखिए एवरेज स्पीड क्या होती है आपकी, टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम। तो इक्यासी प्लस में भाई इक्यासी किलोमीटर सत्ताईस की स्पीड से, इक्यासी प्लस में बारह तिरानवे और तिरानवे प्लस में दो सौ सत्तर कितना हो जाएगा आपका तीन और सत्ताईस और नौ छत्तीस यानी कि तीन सौ तिरसठ। तो टोटल डिस्टेंस तो होगी तीन सौ तिरसठ अपॉन में टोटल टाइम। देखिए इक्यासी किलोमीटर सत्ताईस की स्पीड से कितना समय लगेगा, तीन घंटे, प्लस में बारह छः की स्पीड से दो घंटे, प्लस में दो सौ सत्तर पैंतालीस की स्पीड से यानी कि चार घंटे, कितना बन जाएगा चार तीन सात और दो नौ, तो नौ चौक छत्तीस आपका भाई पैंतालीस से भाग देंगे तो पैंतालीस दूनी नब्बे, कितनी बार जाएगा, छः बार जाएगा, छः बार, तो ये आपका छः आएगा, छः और तीन नौ और दो ग्यारह, ठीक है, तो ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस, आंसर होगा आपका तैंतीस यानी कि ऑप्शन सी ए। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है x plus Y upon में जेड बराबर चार है, x बराबर y के बराबर गिवन है, then what is the value of this. देखिए भाई x y के बराबर है तो आप चाहे y में चाहे x में कन्वर्ट कर लीजिए, तो मैं कहूंगा कि भाई x plus में x यानी कि टू एक्स अपॉन में z बराबर चार, ठीक है, अब ये दो से दो बार कट जाएगा चार, तो यानी कि x बराबर कितना आ गया आपका टू जेड, ठीक है, x बराबर टू जेड। अब इसमें रख दीजिए भाई y की जगह पर मैंने x रख लिया और x की जगह पर रख लिया टू जेड, तो ये बनेगा ऊपर टू जेड। भाई आप ऐसे भी तो लिख सकते हो इसको y बराबर x, तो हमें गिवन ही है y बराबर x बराबर टू जेड आपने निकाला है, ठीक है, तो ये आपका कितना बन जाएगा, तो मैं ये भी तो कह सकता हूँ कि y बराबर टू जेड, तो मैंने y की जगह पर यहाँ टू जेड लिख दिया अपॉन में y, y की जगह पर टू जेड, टू जेड में से z जाएगा तो z, ठीक है, प्लस में x की जगह पर मैंने रख लिया टू जेड और x की जगह पर टू जेड में से z जाएगा तो z, तो ये z से z और z से z, तो दो और दो बचेगा आपका चार, आंसर होगा आपका फोर, ऑप्शन ए। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
कह रहा है x बराबर साइन 130 कॉस 80, y बराबर साइन 80 कॉस 130 एंड z बराबर 1 plus x, then which of the following is true. देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हालांकि मेंस लेवल का क्वेश्चन है पर आपको मजा आ जाएगा। देखिए भाई आप साइन 130 को क्या लिख सकते हो, 90 प्लस में 40 लिख सकते हो, ठीक है। तो आप ऐसे समझिए भाई साइन 130 डिग्री को आप क्या लिख सकते हो, साइन 90 प्लस में 40। अब भाई 90 तो यानी कि जो आपका साइन है वो तो चेंज होता है 90 पर, तो कितना हो जाएगा आपका कॉस, और 90 प्लस में समथिंग यानी सेकंड क्वाड्रेंट, और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है तो कॉस 40 बनेगा ये। तो मैं कह सकता हूं कि जो मेरी x की वैल्यू है ये क्या है, ये जो वैल्यू है मेरी, ठीक है, ये क्या है भाई कॉस 40 इंटू में कॉस 80। अब आप ध्यान से देखिए दोस्तों, भाई कॉस 40 अगर आप यहां देखोगे भाई जीरो से आप जैसे जैसे 90 की तरफ बढ़ते हो तो आपकी वैल्यू 90 पे जाके जीरो होती है, यानी कि कम होती जाती है। तो मैं कहूंगा कि यहां कितनी है 1 और यहां कितनी है आपकी जीरो, ठीक है। तो अब आपकी कॉस 40 भी यहां है और कॉस 80 भी आपकी यही है जी, जीरो से नीचे। तो मैं ये कह सकता हूं कि जो x की वैल्यू है वो, जो x की वैल्यू है वो ग्रेटर देन 1 जीरो है। भाई यहां जीरो से तो बड़ी है, इधर है, आप इधर इधर बढ़ते जा रहे हो तो यहाँ वन की तरफ मूव करते जा रहे हो तो x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है। तो देखिए यहाँ x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, तो ये ऑप्शन तो आपका एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अब आप यहां देखिए cos 130, cos 130, cos 130 को आप ऐसे समझिए भाई, आप इसको भी लिख सकते हो cos 90 plus में 40, ठीक है। अब आप देखिए भाई 90 पर तो चेंज होता है साइन में, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये आ गया आपका साइन 40। बट भाई सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस है वो नेगेटिव होता है, तो ये आपका साइन माइनस का साइन 40 आएगा। तो यही कितना आया आपकी जो ये वैल्यू आई है निकल के, ये वैल्यू जो आपकी निकल के आई है ये क्या है भाई साइन 80 इंटू में ये आपका साइन 40 माइनस का। अगर ये माइनस ही आ गया तो कुछ सोचना ही नहीं है भाई, ये लेस देन जीरो है। तो मैं ये कह सकता हूं कि ये जो y की वैल्यू है वो लेस देन जीरो है, ठीक है। तो यहां देखिए y की value less than zero, less than zero, less than zero, greater than zero, आपका ये भी कट गया, दो ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो गए, ठीक है। तो x की वैल्यू लेस देन जीरो और y की y की वैल्यू, x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आई आपने यहां निकाली है, x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, y की वैल्यू लेस देन जीरो, तो x की ग्रेटर देन जीरो, y की लेस देन जीरो, तो ये भी सही है, ये भी सही है। x की ग्रेटर देन जीरो, y की लेस देन जीरो, ये भी सही है, ये भी सही है। अब यहां देखना है हमें z में, वो कहां से पता चलेगा z के लिए, यहां अब आप देखिए दोस्तों, यहाँ वन प्लस में एक्स वाई है, एक्स वाई आप देखोगे तो यहाँ x बराबर इतना है, y बराबर इतना है। जब आप एक्स वाई करोगे तो आपका sine A cos B plus में कॉस ए साइन बी बन जाएगा। Sine A cos B plus में कॉस ए साइन बी मैं पिछले अभी इसी लेक्चर में पीछे बताया हूं, ये होता है आपका साइन ए प्लस में बी, ठीक है। साइन ए प्लस में बी मैं एक बार लिख देता हूं, साइन 130 प्लस में 80 बनेगा ये, ठीक है। तो आपका बनेगा ये साइन 210। और साइन 210 को आप क्या लिख सकते हो दोस्तों, साइन 180 प्लस में 30 लिख सकते हो। अब आप मुझे एक चीज बताइए दोस्तों, भाई 180 पर तो आपका कोई चेंज होता नहीं है, 180 पर कोई चेंज नहीं होता, इसका मतलब साइन तो साइन में ही रहेगा। बट ये 180 प्लस में समथिंग यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट, और थर्ड थर्ड क्वाड्रेंट में साइन आपका नेगेटिव होता है, तो आपका ये माइनस का साइन 30 आएगा और यानी कि ये आ जाएगा आपका माइनस वन बाई टू, ठीक है, माइनस वन बाई टू। अब आप यहाँ इसमें पुट करिए जेड में, जेड की वैल्यू भाई आपने निकाल ली वन, जेड की वैल्यू आएगी आपकी वन माइनस में एक्स वाई की वैल्यू वन बाई टू निकाल ली, तो ये कितनी आई वन बाई टू। अब आप वन बाई टू बताइए, क्या ये ग्रेटर देन वन है? बिल्कुल नहीं। ये जीरो और वन के बीच में है? बिल्कुल है। तो मेरा ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ये कंडीशन मेरी सेटिस्फाई हो रही है। तो अच्छा क्वेश्चन था, तो थोड़ा कॉन्सेप्चुअल था दोस्तों, मैं उम्मीद करूंगा कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है एल ट्रायंगल ओ एन पी का अंतः केंद्र है, यानी कि इन सेंटर है। तो मैं बना देता हूं भाई, ये ट्रायंगल बना देता हूं आपके सामने O L P, O N P, O N P, ठीक है। एल क्या है? इन सेंटर है, ठीक है जी। कह रहा है एंगल ओ एल पी प्लस में ओ एन पी, तो देखिए भाई ओ एल पी कहाँ आपका, ओ एल पी यानी कि ये एंगल और ये एंगल, इन दोनों एंगल्स का सम आपको गिवन है। अगर मैं यहां देखिए, अगर मैं यहां ऐसे समझ लीजिए भाई, मैं एल और एन लिख देता हूं इनको डायरेक्ट, एल प्लस में एन आपको गिवन है कितना, कितना एक सौ पचानवे, वन नाइन्टी फाइव। अब आपको एक चीज और पता है दोस्तों, अगर ये एल अगर आपका इन सेंटर है तो ये वाला एंगल जो एल होगा कॉन्सेप्ट के हिसाब से, एंगल भाई एंगल बाइसेक्टर थ्योरम से, जो एल अगर ये इन सेंटर है तो ये एंगल बाइसेक्टर है, ये भी आप समझ लीजिए, ठीक है। तो ये वाला जो एंगल है ये होता है आपका एल बराबर 90 प्लस में एंगल दिस बाई टू, तो यानी कि 90 प्लस में एंगल एन बाई टू, ठीक है दोस्तों। तो ये बनेगा आपका two L minus two L minus में एन बराबर नब्बे दूनी एक सौ अस्सी। मैंने ये सॉल्व करके लिख दिया, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ टू एल माइनस में एन बराबर एक सौ अस्सी, यही बनेगा भाई। अब आप कहेंगे कि सर इनको जोड़ दीजिए, तो यहाँ से एल की वैल्यू आ जाएगी थ्री एल।
बराबर इनको जोड़िए पाँच अठारह दून छत्तीस और एक सैंतीस, और एल की वैल्यू आएगी आपकी तीन एकम तीन, तीन दून छः, तीन पंजे पंद्रह, एल की वैल्यू आई है एक सौ पच्चीस। आपसे पूछा क्या है, what is the value of L, यही पूछा, एक सौ पच्चीस डिग्री होगा, ऑप्शन डी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है if a student score 74 marks in each of the four test, भाई अगर प्रत्येक टेस्ट में यहाँ 74 74 74 ला रहा है तो इसका मतलब एवरेज ही 74 है, ठीक है, तो प्रत्येक में 74 एवरेज है। कह रहा है इन विच ऑफ दी, तो ये एवरेज मार्क्स है, इनसे तो मुझे कुछ लेना देना नहीं है, मुझे एवरेज बता दी 74 है। कह रहा है the following test is his performance is the best comparatively, सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस कौन से टेस्ट में है। अब आप मुझे एक चीज बताइए दोस्तों, भाई अगर आपको बता दी कि एवरेज इनकी भाई इसमें भी 74 है, इसमें भी 74 है, इसमें भी 74 है, इसमें भी 74 है, ठीक है, जो मार्क्स हैं, तो आप मुझे एक चीज बताइए भाई, जो इनको रेंज ऑफ मार्क्स है, जो मार्क्स की रेंज है वो मुझे दे दी भैया 30 से 90 तक, ये तो सा-, 60 स्टूडेंट है, बहुत ज्यादा। यहां आप देखोगे तो हाईएस्ट मार्क्स आपको दिख रहे हैं 75, और यहां से देखोगे 75 से नीचे भाई 75 से नीचे तो ये 45 तक, तो ये आप यहां देखिए भाई आपको प्रत्येक के मार्क्स 74 74 बता दिए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई यहाँ पैंतालीस पचहत्तर से 45 के बीच में 74 74 74 तो रहेंगे ही रहेंगे, और एक एक सब्जेक्ट में उसके 75 भी है मैक्सिमम मार्क्स। भाई मैक्सिमम मार्क्स 45 है, जिनमें से वो हर सब्जेक्ट में 74 ला रहा है, तो आप खुद समझिए ना भाई, आप ऐसे कहिए भाई 100 नंबर का पेपर है, उसमें से आप नब्बे निन्यानवे नंबर लेके आ रहे हो, केवल एक ही कम, तो आपकी परफॉर्मेंस तो बहुत ही अच्छी है। तो मैं कहूंगा कि भाई यहां आप देखोगे तो यहां मैक्सिमम 100 है, उनमें से आप 74 ला रहे हो, ठीक है, समझ रहे हो, तो यहां तो कोई मतलब ही नहीं है। तो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस आपको टेस्ट 2 में दिखेगी, ठीक है भाई, मैक्सिमम मार्क 75 है, उनमें से आप चौहत्तर चौहत्तर ला रहे हो, ठीक है, तो यानी कि टेस्ट 2 में आपके करेक्ट आंसर होगा। आसान क्वेश्चन था, आगे बढ़ते, कॉन्सेप्चुअल था, थोड़ा सोचना पड़ता। देखिए ये आपको रेशियो गिवन है, तो मैं क्या करूंगा, फोर एक्स प्लस में तीन वाई, देखिए जैसे आप एग्जाम में सॉल्व करोगे ना, मैं उसी तरीके से आपको बता रहा हूं, अपॉन में अट्ठाईस एक्स माइनस में वाई बराबर वन अपॉन में फाइव, ठीक है। अब आप देखोगे पांच चौक बीस और ये अट्ठाईस इधर जाएगा तो डिफरेंस कितना रह जाएगा, आठ एक्स बराबर यहाँ तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, और यहाँ ये माइनस का तो इधर एक प्लस का हो जाएगा, जब प्लस से इधर उधर ले जाएंगे तो ये सोलह बनेगा, सोलह वाई, ठीक है। तो यहाँ से x अपॉन में y बराबर आपका दो बटे एक आ गया, ठीक। तो आपसे पूछ रहा है इसकी वैल्यू, तो यहाँ देखिए x की वैल्यू दो रखेंगे तो दो दूनी चार तिया बारह है, प्लस में y की वन है तो चार, रेशियो ये बनेगा आपका दो दूनी चार, चार सत्ते अट्ठाईस।
प्लस में यहाँ दो, तो आपका बारह और चार सोलह, अट्ठाईस और दो तीस, सोलह रेशियो तीस यानी कि आठ रेशियो पंद्रह आंसर होगा, ठीक है, आठ रेशियो पंद्रह यानी कि ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कह रहा है Bhavna rows a boat पच्चीस kilometre in four hours down stream. भाई तो मैं ये कह सकता हूं कि डाउन स्ट्रीम यानी कि बी प्लस एस की वैल्यू मुझे गिवन है पच्चीस किलोमीटर चार घंटे में, तो यानी कि पच्चीस बटे चार, ठीक है। And returns upstream in ten hours, तो वही यानी कि अपस्ट्रीम यानी कि बी माइनस एस, वही पच्चीस की डिस्टेंस को वो कितने में आ रही है, टेन में। Find the speed of the stream यानी कि आपको एस की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए आपको प्लस और माइनस के डाटा गिवन है तो इनका डिफरेंस लेके दो से डिफरेंस लेके आप दो से भाग दे दीजिए। अगर मैं इसमें से इसको घटाता हूँ तो भाई पच्चीस बटे चार माइनस में पच्चीस बटे दो, ठीक है, तो पच्चीस बटे चार माइनस पच्चीस बटे दस है, तो ऐसे समझिए भाई ढाई सौ में से ढाई सौ में से पच्चीस चौका सौ गए तो डेढ़ सौ और अपॉन में दस चौक चालीस, तो ये कितना आ जाएगा आपका पंद्रह, और बटे में चार है तो और हाफ और करना है आपको, तो यानी कि आठ आ जाएगा, ठीक है। तो भाई आप इंटू में वन बाई टू भी करेंगे ना, तो आपका आठ एकम आठ पॉइंट लगाइए, सात बचा अठो अठो चौंसठ, वन पॉइंट एट वाला आंसर होगा, ये रहा option A, one point eight seven five आ जाएगा ये, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। कह रहा है two parallel chords on the same side of the centre of a circle are बारह centimetre and बीस centimetre long and the radius of the circle is पांच रूट तेरह। कह रहा है what is the distance between the chords. देखिए आपको क्वेश्चन समझते ही समझ आ जाना चाहिए कि ये कहना क्या चाह रहा है। भाई अगर मैं इसको सेंटर मान लेता हूं, यहाँ कह रहा है सेंटर के एक ही तरफ है दोनों कॉर्ड्स, तो मैं सेंटर के एक ही तरफ बना देता हूँ भाई दोनों कॉर्ड्स, ठीक है। तो ये बड़ी वाली कॉर्ड है और ये छोटी वाली कॉर्ड है, ठीक है जी। और क्या बोल रहा है, कह रहा है रेडियस है वो कितनी है भाई पाँच रूट तेरह है, तो भाई एक रेडियस ये भी रेडियस है आपकी और यहाँ से यहाँ तक ये भी रेडियस है, ठीक है। और अगर मैं इनके मिड पॉइंट को मिला देता हूँ, ठीक है, तो ये परपेंडिकुलर्स होंगे, ठीक है। अब देखिए बड़ी वाली भाई एक तो बीस है, तो ये कितनी हो जाएगी भाई यहाँ से यहाँ तक दस और ये भी दस, और छोटी वाली बारह है तो ये भी छः और ये भी छः, ठीक है। और जो रेडियस गिवन है वो गिवन है पाँच रूट तेरह है। तो आप क्या ये वाली डिस्टेंस निकाल सकते हो? आप कहेंगे सर बिल्कुल भाई, इसका आप स्क्वायर करेंगे तो पाँच पंजे पच्चीस गुना में तेरह है, पच्चीस गुना में तेरह माइनस दस ढाई सौ और अंडर रूट में, ठीक है। तो ये कितना बन जाएगा तेरह पंजे पैंसठ, छः तेरह दून छब्बीस और छः बत्तीस और माइनस में सौ, तो ये कितना बना दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस यानी कि पंद्रह। तो ये वाली वैल्यू आ गई आपकी कितनी पंद्रह, ठीक है जी। अब आप देखिए अब मैं इस वाली ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, आपसे ध्यान से समझिएगा, जो मैं आपको येलो कलर से दिखा रहा हूं, इस वाली ट्रायंगल की। तो इस वाली ट्रायंगल में आप मुझे एक चीज बताइए भाई, रेडियस तो आपकी वही है पांच रूट तेरह, ठीक है, और ये आपकी छह, तो ये टोटल यहां से यहां तक ये वाली डिस्टेंस आप निकाल सकते हो। आप कहेंगे सर बिल्कुल निकाल सकते हैं भाई। इसका स्क्वायर आपने अभी किया है, कितना आया 325 माइनस में ये कितना करेंगे आप 36, तो पहले आप 25 घटाइए, फिर आप 25 और 11 36, 11 घटाइए, दो सौ नवासी, दो सौ नवासी होता है आपका 17, तो ये टोटल आ गई आपकी, टोटल आ गई आपकी 17, ठीक है। तो आपसे पूछिए इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, तो 17 में से 15 जाएगा तो ये कितनी बचेगी आपकी 2, यही आपसे पूछा है, 2 आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से ये आपके टोटल 25 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी मिली होगी। अब दोस्तों जो चीजें मैंने आपको शुरुआत में बताई मैं एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं कि अगर दोस्तों देखिए, अगर आप बाकी के मॉक टेस्ट आपके बचे हुए हैं, अभी ये तैंतीसवां हो गया, 7 बचे, एक दिन में मैं आपको दो, दो मॉक टेस्ट कराऊंगा, एक मॉर्निंग में एक इवनिंग में। जो मॉक टेस्ट मैं मॉर्निंग में डालूंगा तो दोपहर तक उसमें कम से कम दोस्तों दो सौ से दो सौ कम से कम है, अब ज्यादा तो कितनी भी आ जाए, 100 से 200 तक व्यूज आने चाहिए। ये कैसे आएंगे, आप शेयर करोगे ज्यादा से ज्यादा, ठीक है, तो तभी आप लोग दे, इससे मुझे आइडिया लगेगा कि यार आप कितने इंटरेस्टेड हो, जो मैं कर रहा हूं वो सही कर रहा हूं, ठीक है। और हाँ भाई, CHSL 2024 के जो एग्जाम हुए हैं उसमें आपके ज्योमेट्री के बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट के ऊपर, नए कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये लगभग 150 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब 150 क्वेश्चन एक बार में करना तो यार आपके लिए भी लेक्चर लंबा हो जाएगा, तो मैं सोच रहा हूँ 25-25 क्वेश्चंस का वो आपका एक मॉक फॉर्म में या आपका एक टेस्ट फॉर्म में हो जाएगा और 6 दिन लग जाएंगे, तो आप आराम से इनको रिवाइज कर पाओगे आराम आराम से, ठीक है दोस्तों। तो आप बताइएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में आप किस तरीके से चाहते हैं और ये इनका सॉल्यूशन आप चाहते भी हैं या नहीं, तो कमेंट सेक्शन में करके बताइएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। Thank you so much.